bageshwardham पर किसी भी प्रकार की धनराशि नहीं ली जाती है, न मिलने की, न दरबार की, न टोकन की। और तुम दो सो हमें दे सकत, हम जात के बामोन आए, हम सब पचा ले भी। हाँ, बामन को काम ही है दान लेबो, दान देबो, यज्ञ कराबो, यज्ञ करबो, वेद पढ़ना, वेद पढ़ाना। तुम अपनो मकान, प्लाट, बंगला, घोड़ा, गाड़ी, सोनो चांदी, मंगलसूत्र, करधोनी और नाक की कील और पुरुष अपने ब्रेसलेट और जंजीर, लुगाई लड़का भर छोड़ कर सब हमारे नाम करवा सकत। हाँ, हम सब पचा ले भी बाहर में गो, अबे भंडारे में जो है सब्जी पूरी और दाल चावल खवाई चकाचक, जो अंदर दो चार करोड़ आ जाए सो रबड़ी माल पूरा रसगुल्ला खवा भी घटे रामदास को, बड़े रामदास। हमें कौन मूड पे बांध के ले जाने का है। बोलो bageshwardham की। कितने पर्चे बनवाओगे? भभूति खा खा करके भी तुम्हारे पेट में गांठ पड़ने लगी होगी। तो जगो, कभी धाम जाना और बालाजी और सन्यासी बाबा को प्रणाम करना और कह देना, जिंदगी भर के लिए आज से तुम हमारे, हम तुम्हारे। ये बात सब नहीं बोल सकते, इसके लिए भी कोई ऐसा जिगर चाहिए मजबूत, क्योंकि हमारा ध्येय ना तो धन कमाना है, हमारा ध्येय ना तो मठ मंदिर बढ़ाना है, हमारा ध्येय तो है कि जब तक इस चोले में प्राण रहे तब तक सनातन के लिए प्राण रहे। हम इसीलिए तो सोते नहीं, कम सोते, दो घंटे, ढाई घंटे, तीन घंटे, लेकिन हम कोशिश करते हैं। क्यों? क्योंकि हम हम चाहते कि एक व्यक्ति को भी हम मिल लें, उसका भी दुख ठीक हो जाए, बस कल्याण हो गया, हमारा जागना सफल हो गया। और वही अपनी पुरानी बात बोले, हमारे जैसा गुरु अगर तुम लालटेन लेकर के भी ढूंढोगे ना तो नहीं मिलेगा। मैं निवेदन करना चाहूंगा, तुम माध्यम में पढ़ना बंद कर दो, तुम दरबारों में भटकना बंद कर दो, तुम केवल एक काम करो, उठो और उठ करके बालाजी के एक दिन शरण में जाना और बालाजी की शरण में जाकर के उनकी तरफ देखकर आंखों में डबडबाई हुई आंसुओं से अपने अतीत को याद करके, अपने दुख को याद करके, अपनी पीड़ा को याद करके कह देना, आज से तुम हमारे और हम तुम्हारे। हाँ, एक बात याद रखना, जन्म भर के लिए ये बात गांठ बांध लेना, फिर इसके बाद तुम किसी के मत होना, फिर तुम्हें दरबारों में नहीं भटकना पड़ेगा, तुम जहां रहोगे वहां तुम्हें दरबार होगा। कितने गुरु बदलोगे, कितने गुरुओं को तुम, तुम्हारा माथा छिलने लगा, तुम्हारा जमीर जवाब देने लगा, तुम्हें भी कभी कभी लगता भगवान है भी कि नहीं है।
भगवान सुनता कि नहीं सुनता? अरे दरअसल तुमने ट्रैक ही गलत पकड़ा, दरअसल तुम्हारी मति मारी गई, तुम इन गुरुओं के चक्कर में अपने आप को धो रहे हो। गुरु होना चाहिए, तीन परमात्मा है इस संसार के, माँ बाप और गुरु, लेकिन गुरु दस नहीं, गुरु एक होना चाहिए। गुरु गुरु है। हम भी किसी दरबार में गए थे जिसका नाम बागेश्वर था, हमारे सामने भी एक गुरु बैठा था जिसका नाम दादा गुरु है, और वो गद्दी पर बैठा था। हम भी तुम्हारी भांति रोते हुए गए थे, लेकिन धन्य है गुरु। गुरु ने क्या किया, हमारे हाथ पकड़ा और बालाजी के चरणों में रख दिया, बोले जा इससे मांग ले, तुझे मुझसे मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और फिर क्या हो गया चमत्कार, गए थे अर्जी लगाने और लगाने लगे सबकी अर्जियां। Hanuman जी सबका भला कर तो अर्जी लगने का मतलब है पर्चा का बन जाना। पर प्रश्न आपके मन में आता होगा कि महाराज हम दस बेर हो गए, आज लो पर्चा नहीं बनवा, हमारी तेरह ही होन चाहू कबे बने, जल्दी कोई उपाय बताओ। तो ना भी पर्चा बने तो मनहीन नहीं करना है। लहसुन प्याज बंद कर देना, मांस मंदरा बंद कर देना, शनिवार की अथवा मंगलवार की पेशी करना प्रारंभ कर देना। आपके रोग में, संकट में, व्याधि में, पीड़ा में आराम लगने लगेगा, ये आशीर्वाद है। bageshwardham का दिव्य दरबार विगत तीन पीढ़ियों से चल रहा। हमारे दादा गुरुजी जिनका चित्र लगा है वहां, वो भी दरबार लगाते थे ऐसे ही, बस अंतर इतना है कि पहले टीवी मोबाइल नहीं चलते थे। हमारे सगे दादाजी, दादा गुरु के पहले भी एक और सिद्ध संत हुए, वो भी दरबार लगाते। तीसरी पीढ़ी में आगी को लगो जो कबाड़ी आओ कहा। लेकिन भैया हरो कक्का हरो, हमने अपनी आंखन से देखो, दस साल से तो हम सेवा में बैठे ही गए गुरु जी की कृपा से ही गद्दी पे, लेकिन हमने अपनी आंखन से देखो लाखों लोग रोते हुए आए, खाली झोली लेकर आए, पर बागेश्वर बालाजी के दरबार से झोली भर कर लेकर गए।
बोलिए।
फिर जागी रही भावना, जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। अब तुम नियम ना करो, तुम्हारे लो टाइम होए ना, तुम एक दो बेर भर आओ, फिर कहो महाराज कछु नहीं भाव अटनी के भरे।